Hello guys, welcome back to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal. एंड एनवायरनमेंट के हिसाब से जी एस थ्री के हिसाब से एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे पास है, वो है Golden Langur की। तो Golden Langur काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रह रहा है इन दिनों, तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि अगेन हम देखते हैं कि जो भी एनिमल्स न्यूज़ में रहते हैं उनका आई यू सी एन स्टेटस या उनके बारे में कोई नेशनल पार्क या कोई और इन्वायरमेंट से रिलेटेड चीज़ हमसे पूछ ली जाती है एग्जाम में, तो उसी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। जी एस थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस आपको प्रीलिम्स में फैक्चुअल क्वेश्चन भी यहाँ से आ सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप मुझसे Telegram पे जुड़ सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी और मेरा Telegram चैनल है अनिकेत सर, और ये Unacademy का Telegram चैनल है। ये Unacademy का Summit 2020 हो रहा है, इसके बारे में कुछ जानकारी है, जो तीन दिन छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस जून को आपको छप्पन टॉक्स और पैनल डिस्कशंस होंगे, जिसके अंदर छप्पन आइकॉनिक स्पीकर्स आएंगे, जैसे कि आपके शशि थरूर जी हो गए, किरण बेदी जी हो गई, कपिल देव, एक्स प्रेसिडेंट हमारे प्रणब मुखर्जी, राजकुमार राव, जयराम रमेश जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और एमपी भी हैं, एंड इसी तरीके से और बड़ी-बड़ी हस्तियां जो हैं वो आप लोगों को जो है मार्गदर्शन करेंगी। तो ये बहुत अच्छा इंटरैक्टिव आपका सेशन होने वाला है, इसको आपको ज़रूर अटेंड करना चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको डायरेक्टली Unacademy की साइट पे जाके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। इस सेशन को लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको यूपीएससी क्यों करना चाहिए, किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो और Unacademy किस तरह से आपकी हेल्प कर सकता है। और इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो हम वीडियो के एंड में भी देखेंगे। एंड इसके बाद आप किस तरह से लीडर बन सकते हैं, अगर आप फेल हो गए हैं तो आप आफ्टर फेल फेलियर को एज अ स्टेपिंग स्टोन कैसे ले सकते हो, एक सीढ़ी की तरह उससे आगे कैसे बढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा भी 34 के करीब आपकी वर्कशॉप्स और डिस्कशंस होंगी, तो बहुत ही इंटरैक्टिव और बहुत ही अच्छा आपके लिए एक्सपीरियंस रहेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये इमेज है Golden Langur की। तो ये गोल्डन कलर का इसका फर है, ब्लैक कलर का इसका मुंह है। जो भी ब्लैक कलर के मुंह वाले मंकीज होते हैं वो लंगूर की कैटेगरी में आते हैं और उनकी जो टेल होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। नॉर्मली जो लंगूर आपको देखने को मिलता है वो सिल्वर फर होता है, उसका सिल्वर या वाइटिश फर होता है, लेकिन ये वाला जो है ये खास है, इसको Golden Langur इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसका जो फर है वो गोल्डन कलर का है। Primatologists have observed that the threat of golden langur is from electrocution and inbreeding is increasing among the key golden langurs. तो इनब्रीडिंग के कंसेप्ट को समझते हैं और साथ ही इसको डिस्टिंग्विश करेंगे इंटरब्रीडिंग से। तो प्राइमेटोलॉजिस्ट कौन होते हैं? प्राइमेटोलॉजिस्ट वो होते हैं जो कि साइंटिफिक स्टडी करते हैं किसी भी तरह की प्राइमेट्स की। प्राइमेट्स के अंदर आपके मंकीज और मंकी जैसे जितने भी जानवर हैं वो सारे के सारे आ जाते हैं, चाहे आप नॉर्मल बंदर की बात करो, लंगूर्स की बात करो, चिंपैंजीज की बात करो एंड सो ऑन। इसके अंदर अगेन बहुत सारी स्पेशलाइजेशंस हो सकती हैं। सपोज करो कोई ओरांगटून्स पे रिसर्च कर रहा है, कोई गोरिल्लाज पे कर रहा है, कोई लेमूर्स पे कर रहा है, या फिर कोई किसी इन सभी के ऊपर किसी बायोलॉजी के डिपार्टमेंट में है, कोई मेडिकल रिसर्च कर रहा है इन पे, कोई एंथ्रोपोलॉजिकल रिसर्च कर रहा है या फिर कोई जूलॉजिकल रिसर्च कर रहा है। तो अपने आप में काफ़ी डाइवर्स फील्ड है, पर आपको याद रखना है कि बंदर जैसे लोगों से ये कंसर्न है। इसके अंदर दो थ्रेट बताए गए हैं, एक तो इलेक्ट्रिक्यूशन यानी कि बिजली की तार वगैरह में फंस करके इनकी जान जा सकती है, so there is a threat of electrocution. And number two है, तो इनब्रीडिंग क्या होता है, जब कोई भी एक स्पीशीज का प्राणी है वो अपने ही क्लोज रिलेटिव से इंटरकोर्स करता है एंड इस इंटरकोर्स से जो बच्चा प्रोड्यूस होता है एस एस वन, इसको हम बोलेंगे इंटरब्रीडिंग से प्रोड्यूस हुआ हुआ बच्चा। अगर मैं आपको ह्यूमन सेंस में बताऊं तो अगर कोई ब्रदर है वो अपनी सिस्टर को या अपनी कज़न सिस्टर के साथ मेट करता है और उसके बाद जो बच्चा पैदा हो रहा है वो आपका इन इन ब्रीडिंग वाला बच्चा होगा। अब इन ब्रीडिंग से क्या होता है, इन ब्रीडिंग से होती है जेनेटिक डिफेक्ट्स। जेनेटिक डिफेक्ट्स अगर आते हैं तो इससे बहुत सारी जेनेटिक बीमारियां आ जाती हैं एंड ये जो बिहेवियर है आने वाली नस्लों को ख़राब करने लग जाता है। तो इसीलिए इस तरह की जो चीज़ें हैं वो प्रेफर नहीं की जाती। और हिंदूज़ के अंदर हम देखते हैं, हिंदू लॉ के अंदर भी लिखा गया है कि आप स्पिंडा रिलेशंस में तीन जनरेशन अपनी मदर की साइड से छोड़ेंगे और फाइव जनरेशन्स आप अपने फादर की साइड से छोड़ेंगे जब आप शादी कर रहे हैं तो। एंड अगर हम कल्चर की बात करें तो कल्चरली पांच जनरेशन अपनी मदर की साइड से छोड़ी जाती हैं और सेवन जनरेशन अपने फादर की साइड से छोड़ी जाती हैं, क्योंकि माना जाता है ये आपके कहीं ना कहीं दूर के कज़न्स हैं। तो आमतौर पे वेस्टर्न कंट्रीज़ में नोशन होता है फर्स्ट कज़न का, लेकिन अगर हम इंडिया में बात करें तो इंडिया में हमारे यहाँ फर्स्ट कज़न भी होता है, सेकंड कज़न भी होता है, थर्ड कज़न भी होता है, फोर्थ कज़न भी होता है। तो इस तरीके से हमने कज़न्स की डिग्रीज बढ़ाई हुई हैं, क्योंकि हम प्रेफर करते हैं कि हम लॉ से भी आगे अपने ट्रेडिशन को माने और जो सेवन जनरेशन तक आपके फादर के रिश्तेदार हैं उनमें शादियां ना करें। तो अब इनब्रीडिंग की प्रॉब्लम इन बंदरों में भी हो रही है। इंटरब्रीडिंग का मतलब हो गया जैसे इंटरकास्ट होती है, यानी कि एक कास्ट का पर्सन दूसरी कास्ट के पर्सन से शादी कर रहा है। तो सिमिलरली इंटरब्रीडिंग क्या होगी कि एक जो स्पीशीज है ये Golden Langur की, ये किसी और स्पीशीज का जो बंदर है उसके साथ मेट कर रहा है, तो अल्टीमेटली जो ऑफस्प्रिंग पैदा हो रहा है वो एस वन एस टू का मिक्सचर पैदा हो रहा है। तो इससे क्या होगा कि जो आपका Golden Langur की स्पीशीज है वो धीरे धीरे डाइल्यूट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास ओरिजिनल जो Golden Langur है वो नहीं मिलेंगे। इसका साइंटिफिक नाम हमें दिया गया है Trachypithecus ji, I am sorry for the pronunciation. And about की बात करें तो Golden Langur जो है इनको हम इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं by the colour of the fur which after which they have been named. तो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अपने आप में विशेष जाति है लंगूरों की।
जिनके अंदर जो फर है वो गोल्डन होता है, अदरवाइज ये वाइट या सिल्वर होता है। It has been noted that the fur changes color according to the seasons as well as geography in which they live. तो बहुत बार क्या होता है, इसका जो फर होता है ये कैमिलियन की तरह अपना कलर चेंज कर सकता है। तो जिस तरह का सीजन होगा, जिस प्लेस में ये रह रहे हैं, उस तरीके से इनका जो फर का कलर है वो चेंज होता रहता है। तो ये अपने आप में इनका एक यूनिक फीचर है। ये फीचर आपको याद रखना है क्योंकि फीचर बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है, तो हो सकता है आपसे यही चीज़ पूछ ली जाए। The color of the young also differs from adults if they are almost pure white. तो जो आपके यंग बच्चे आते हैं वो भी गोल्डन कलर के नहीं होते, वो टोटली प्योर वाइट कलर के होते हैं। तो ये भी अपने आप में एक बड़ा डिफरेंस हमें देखने को मिलता है। They are highly dependent on trees living in the upper canopy forest. They are also known as leaf monkeys. तो ये बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट प्रजाति है पेड़ों पे, तो पेड़ों के बिना ये नहीं रह सकते। तो अगर पेड़ कहीं से काट दिए जाएंगे, डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा एंड सो ऑन, तो इनकी प्रजाति भी लुप्त हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। और इस, इनको अक्सर लीफ मंकीज भी कहा जाता है क्योंकि ये बिल्कुल पेड़ों के ऊपर वाले हिस्से में रहते हैं और आप कह सकते हो कैमोफ्लाज होके रहते हैं एक किस्म से, ताकि ये जो है मेन स्ट्रीम में ना दिखाई दे। हैबिटेट की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया, it is endemic to western Assam, India and southern Bhutan. तो असम के एरिया के अंदर ये पाया जाएगा आपको, इंडिया में, भारत में आपको असम के एरिया में मिलेगा, नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में मिलेगा और साउथ भूटान के अंदर भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। अगेन जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है उसी एरिया में आपको ये देखने को मिलता है। Their habitat is restricted to the region surrounded by four geographical landmarks: foothills of the Bhutan, Manas River in the east, Sankosh River in the west and Brahmaputra River to the south. ये इंपॉर्टेंट अगेन फैक्ट है कि ये किस ज्योग्राफिकल लोकेशन में पाए जाते हैं। तो भूटान के नीचे वाले जो माउंटेन्स हैं और उसके बाद आपकी ईस्टर्न साइड में आ जाती है मानस रिवर, वेस्टर्न साइड में आ जाती है संकोश रिवर और नीचे की तरफ आ जाती है आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर, ऊपर की तरफ आ जाते हैं आपके भूटान के साउथ के माउंटेन्स। तो ये मैंने आपको नॉर्मल स्क्वायर में दिखा दिया, बट एक्चुअल में स्क्वायर नहीं है, तो इस तरह से आ जाते हैं। फिर आ जाता है restricted habitat. As mentioned above, their habitat is restricted by national boundaries, further increasing the threat of extinction. अब ये जो एरिया है यहाँ पे आसपास आप देखोगे कि कई सारे कंट्रीज लगते हैं, आपका बांग्लादेश वाला एरिया लग जाएगा, भूटान लग जाएगा, म्यांमार वाला एरिया लग जाएगा एंड सो ऑन। तो इसके कारण जहाँ पे नेशनल बाउंड्रीज होती हैं वहाँ पे थोड़ा बहुत आर्मी की मूवमेंट होती है, कोई और एक्टिविटीज़ होती हैं और बाउंड्रीज़ को बनाने के लिए अक्सर हम जो है डिमार्केशंस वगैरह करते हैं एंड सो ऑन, जिसके कारण इनकी जो हैबिटेट है, नेचुरल घर है इनका, वो इफेक्ट हो जाता है, ख़राब हो जाता है। Habitat fragmentation, their habitat in Assam has been fragmented drastically, especially on the thrust of rural electrification and deforestation. तो हमें पता है कि फॉरेस्ट एरियाज को हम क्लियर कर रहे हैं ताकि हम मैक्सिमम गांव बसा सकें, शहर बसा सकें, प्लस एग्रीकल्चर के लिए ज़मीन को रिक्लेम कर सकें। उसके कारण भी इन लोगों का घर जो है वो बर्बाद हो रहा है और ये लोग मर रहे हैं। प्लस रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन, यानी कि जो गांव वगैरह में बिजली की तारें बिछाई जा रही हैं उनसे भी ये मर रहे हैं, क्योंकि बिजली की तारों में अक्सर ये उलझ जाते हैं और शॉक से इनकी डेथ हो जाती है।
इनब्रीडिंग, इंटरब्रीडिंग जैसे मैंने आपको बताया था, तो जैसा मैंने अभी आपको इनब्रीडिंग का कंसेप्ट समझाया था, तो ऑब्स्ट्रक्शंस हो रही है वायर से, उसके बाद गैप आ गए हैं फॉरेस्ट में, एक फॉरेस्ट से दूसरे फॉरेस्ट में नहीं जा सकते, तो ये आप क्या कर रहे हैं, इनब्रीडिंग कर रहे हैं, मतलब कि गोल्डन लंगूर के जो बच्चे हैं वो आपस में ही इंटरकोर्स कर रहे हैं, सेक्सुअल संबंध बना रहे हैं, जिससे कि बच्चा पैदा हो रहा है जो कि डिफेक्टिव बच्चा पैदा होगा और धीरे धीरे इनकी प्रजाति को नुकसान करेगा। कंजर्वेशन एफर्ट्स और स्टेटस की बात कर लेते हैं तो Central Zoo Authority of New Delhi entrusted the state zoo with the protect, uh, project for conservation breeding of golden langur in Assam in 2012 11. So basically जो हमारी सेंट्रल जू अथॉरिटी है दिल्ली की, उन्होंने एक प्रोजेक्ट बनाया था कि हम ब्रीडिंग करेंगे गोल्डन, uh, लंगूर की और इनको बेसिकली कंजर्व करके रखेंगे ताकि इनकी पॉपुलेशन ड्विंडल ना हो। In 2019 Bhutan recorded a drop of 62% in the population of golden langur over 2009 census. तो भूटान ने जो लेटेस्ट सेंसस कराया था उसके हिसाब से इनकी जो पॉपुलेशन है वो 62% तक नीचे गिर गई है। The recorded estimation in Assam in 2009 was 5140 and this year census could not complete due to COVID-19 lockdown. और इस साल का जो, अ, सेंसस है वो कंप्लीट ही नहीं हो पाया कोविड नाइनटीन के लॉकडाउन के कारण। अब आ जाते हैं प्रोटेक्शन स्टेटस पे। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन क्या होता है? सो आईयूसीएन के अंदर ये थ्रेटेंड लिस्ट के अंदर एंडेंजर्ड के अंदर आते हैं। आईयूसीएन हमारा है International Union for Conservation of Nature, और इसके अंदर हमने देखा था 1 से 9 तक हमने पैरामीटर्स बनाए हुए हैं जिसके अंदर हम अलग-अलग, अ, एरियाज में रखते हैं कि एक्सटिंक्ट हो गया या ये लीस्ट कंसर्न है एंड सो ऑन। तो ये उसमें आता है एंडेंजर्ड में। Convention on International Trade in Endangered Species of Wildlife Fauna, CITES, CITES के अंदर ये अपेंडिक्स 1 के अंदर प्रोटेक्टेड एनिमल है और हमारा इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट जो है वो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। इसके अंदर ये शेड्यूल 1 के अंदर अगेन प्रोटेक्टेड एनिमल है। इसके अंदर मैंने आपको बताया था शेड्यूल 1 के अंदर आपको पेनल्टी लगाई जाती है अगर आप इसको गलती से भी नुकसान पहुंचाते हैं तो। तो अगेन यहाँ पे पूरी प्रोटेक्शन दी जाती है, एब्सोल्यूट प्रोटेक्शन दी जाती है और इग्नोरेंस ऑफ लॉ को कोई एक्सक्यूज नहीं माना जाता। So with this we have completed the topic. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thank you for watching. हमारे 3 नए बैचेस शुरू हो रहे हैं 22 जून से, जिसको आप एनरोल करा सकते हो अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। ये बैचेस आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में मिल जाएँगे, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं लेकिन हिंदी में चीज़ें समझते हैं तो आपको बायलिंगुअल बैच मिल जाएगा, हिंदी ओनली बैच मिल जाएगा हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, और इंग्लिश ओनली बैच मिल जाएगा जो कि सिर्फ इंग्लिश में कंफर्टेबल है। प्राइसेस आप देख सकते हो, अगर आप 24 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 67% डिस्काउंट मिल जाता है एंड एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7, तो आपका टोटल अमाउंट 57,600 बनता है। एंड सिमिलरली अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तब आपको 54% डिस्काउंट मिल जाता है, प्लस आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग द कोड ANI7।
अब आपको ये प्लान क्यों अडॉप्ट करना चाहिए उसके बारे में कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई Teachers के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आप अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार Teachers को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ Teachers लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे-बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग sessions मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपीपीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपीपीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएँ तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है Teachers के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो Teachers के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि Teachers के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे।
इसके अलावा आपको यहाँ पे Unlimited Test Series मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके Unlimited Test Series रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF नोट्स मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF नोट्स दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल syllabus कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और plus ten percent extra discount भी मिल रहा है using the code A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.